हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके साथ Potato sandwich ki recipe शेयर करेंगे, जिसे आप ब्रेकफास्ट में बनाकर खा सकते हैं और बच्चों के टिफ़िन में भी आप इसे दे सकते हैं। चलिए तो बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले हम एक पैन लेंगे। उसमें एक बड़ा चम्मच हमने तेल लिया है। सरसों का तेल छोड़कर आप कोई भी तेल या घी इसमें यूज़ कर सकते हैं। तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। अब इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे और चुटकी भर हींग। जीरा हमारा अच्छे से चटक रहा है। अब इसमें हम एक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च यहाँ पर आप स्किप कर सकते हैं। ये दो उबले हुए आलू हैं, हाथों से ही इसे हमने थोड़ा सा मैश कर लिया है। इसको अब हम डाल देंगे और हल्के से इसे मैश कर लेंगे, जिससे ये अच्छे से भुन जाए। अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर, चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक। नमक आप स्वाद के अनुसार डालिए। हुआ हरा धनिया डालेंगे। आलूओं में अच्छा सा कलर आ जाए इसलिए थोड़ी सी हमने हल्दी भी डाल दी है। बस अब चलाते हुए और आलूओं को हल्का सा मैश करते हुए इसे दो मिनट के लिए हम भून लेंगे। आलू हमारे भुन चुके हैं, दो मिनट हो गया इन्हें भूनते हुए। ये देखिए सैंडविच की स्टफिंग तैयार हो गई। इसे ठंडा होने के लिए हम रख देंगे। अब ये हमने ब्रेड ली है। हमने यहाँ पर ब्राउन ब्रेड ली है, आप वाइट ब्रेड भी ले सकते हैं। किनारों को इसे हम चाकू से कट कर लेंगे। हमने किनारे कट किए हैं, आप बिना किनारे कट किए भी इसे बना सकते हैं। ये देखिए चारों साइड से हमने किनारे कट कर लिए हैं। एक ब्रेड की स्लाइस देंगे, उस पर हम धनिया की चटनी लगाएंगे। अब इस पर हम आलू की स्टफिंग लगाएंगे। अब इस पे प्याज की स्लाइस लगाएंगे और टमाटर भी लगा देते हैं। एक दूसरी ब्रेड की स्लाइस पे धनिया की चटनी लगाते हैं।
थोड़ा सा चाट मसाला लगाएँगे और इसे कवर कर कर देंगे। आप चाहें तो टमाटो सॉस भी यूज़ कर सकते हैं। एक पैन पर थोड़ा सा मक्खन डालेंगे, अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। अब अपनी तैयार सैंडविच को पैन पर रखेंगे। जब ये एक साइड से बढ़िया गोल्डन कलर की हो जाए, पलटकर दूसरी साइड से भी इसको हम सेंक लेंगे। एक साइड से ये बढ़िया कलर आ चुका है इस पर, दूसरी साइड से हम इसे अब सेकेंगे। ये देखिए, दोनों साइड से बढ़िया कलर हमारी सैंडविच पर आ चुका है। निकाल लेते हैं हम इसे। बीच से इसे हम कट कर लेंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी Potato sandwich बनकर तैयार हो गई। आप इसे सुबह ब्रेकफास्ट में चाय के साथ खा सकते हैं। कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.